तो नमस्कार दोस्तों, जैसे कि आपने थंबनेल में देख लिया होगा, तो आज इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं कि आप E-Mitra से कैसे मूल निवास प्रमाण पत्र बना सकते हैं। जी हां दोस्तों, आपको स्टेप बाय स्टेप में बताने वाला हूं। उसके लिए दोस्तों, जैसे आप E-Mitra पोर्टल पर कुछ इस तरह से आपको डेस्क डेस्कटॉप साइड में देखने को मिल जाएगी। यहाँ पे आपको हिंदी लैंग्वेज यहाँ पे सेलेक्ट करने को मिलेगा, आपको हिंदी लैंग्वेज यहाँ से पहले कर लेना है। ओके, और उसके बाद में आपको एप्लीकेशन टाइप सर्विस पर क्लिक करना होगा। जस्ट सर्विस पर क्लिक करने पर आपको यहाँ पे फ्री सर्च सेवा पर आपको क्लिक करना होगा और बॉक्स में, और आपको यहाँ पे बी ओ एन बोना यहाँ पे जैसे सर्च करते हो तो यहाँ पे ऑप्शन आ जाता है। एक तो मूल निवास प्रमाण पत्र हेतु आवेदन, और यहाँ पे आ जाता है मूल निवास हेतु आवेदन जो कि जनजाति क्षेत्र से आते हैं उनके लिए, टीएसपी एरिया के लिए। यहाँ पे मूल निवास प्रमाण पत्र के लिए मैं अप्लाई करने वाला हूँ। इससे आप यहाँ पे अप्लाई कर सकते हैं। यहाँ पे आपको जन आधार कार्ड लगाना होगा। जिस कैंडिडेट का आप यहाँ पे फॉर्म अप्लाई कर रहे हो उसी कैंडिडेट कैंडिडेट का यहाँ पे जन आधार कार्ड नंबर डालना होगा। जन आधार कार्ड नंबर सभी फैमिली का एक ही होता है। ओके, तो वो आपको यहाँ पे डालना होगा। अदर कोई भी प्रॉब्लम आ रही है तो आप कमेंट भी कर सकते हैं वीडियो के नीचे। जैसे आगे बढ़े पर क्लिक करते हो आप तो यहाँ पे आपको दो ऑप्शन मिल जाते हैं। एक मिलता है जन आधार कार्ड वाला और एक आता है आधार यूआईडी बेस्ड, यानी कि जन आधार कार्ड पर अगर आप कैंडिडेट के पास ओटीपी भेजते हो तो जन आधार कार्ड के अंदर जिस कैंडिडेट का मोबाइल नंबर जुड़ा होगा उसके पास जाएगा। और अगर आप आधार कार्ड सेलेक्ट करते हो और कैंडिडेट के पास ओटीपी भेजते हो भेजते हो, जैसे मान लो मैं आधार कार्ड सेलेक्ट करके यहाँ पे सौ मेंबर पर क्लिक करता हूँ, यहाँ पे सभी मेंबर शो हो जाएंगे और जिस कैंडिडेट के आधार कार्ड में मोबाइल नंबर जिस कैंडिडेट का जुड़ा हुआ है उसके पास ओटीपी जाएगा। यहाँ पे वेरीफाई एंड फेच डाटा पर क्लिक करना होगा तो ऑटोमेटिक यहाँ पे ओटीपी ऑप्शन आ जाएगा। आपको ओटीपी यहाँ पे दर्ज करना होगा और ओके पर क्लिक करना होगा। जैसे ओके पर क्लिक करते हो तो यहाँ पे इस तरह से ऑप्शन खुल जाएगा। यहाँ पे डाटा रिफ्रेश सक्सेसफुली ऑप्शन के लिए यहाँ पे ऑप्शन आएगा आपके सामने। यहाँ पे जो भी डिटेल होगी कैंडिडेट की वो आपके सामने शो हो जाएगी। ओके, तो यहाँ पे आप आराम से भरिएगा। मतलब यहाँ पे आपको मोबाइल नंबर, जो भी कैंडिडेट का मोबाइल नंबर है आपको एंटर करना होगा। यहाँ पे Cast certificate श्रेणी के लिए बोला जा रहा है, तो यहाँ पे जो भी कास्ट है कैंडिडेट की, एससी है एसटी है तो एसटी सेलेक्ट करना होगा। मैं एसटी कर दिया, अविवाहित करना है तो अविवाहित कर दिया मैंने। यहाँ पे आप राशन कार्ड नंबर डाल सकते हैं कैंडिडेट का। ओके, और उसके बाद में यहाँ पे फेच डाटा पर आपको क्लिक करना होगा। तो चलिए मैं पहले एंटर कर लेता हूँ कुछ डिटेल और बाद में मैं फेच डाटा पर क्लिक करके आपको दिखाता हूँ। जैसे पेज डाटा पर क्लिक करते हैं तो यहाँ पे देखिएगा आपका पूरा एड्रेस सही तो पूरा एड्रेस आ जाएगा। अगर आपको सही एड्रेस लग रहा है तो यहाँ पे समान ऑप्शन पर क्लिक करके यहाँ पे सेव ऑप्शन पर आपको क्लिक करना होगा। अगर आपने सही भरा होगा पूरी चीज़ें तो यहाँ पे ओके पर क्लिक करके नेक्स्ट पर वापस से क्लिक करिएगा। यहाँ पे अब आपको एक एक चीज़ वापस से भरना होगा। यहाँ पे अगर आप कैंडिडेट किसी भी मतलब व्यक्ति का भर रहे हो तो श्री करना होगा।
अगर कोई शादीशुदा महिला का भर रहे हो तो यहाँ पे श्रीमती करना होगा। यहाँ पे अगर कोई मतलब जिसकी शादी नहीं हुई है और लड़की है तो आपको सुश्री पर यहाँ पे क्लिक करना होगा। यहाँ पे दोस्तों कई लोग कहते हैं कि वो यहाँ पे सर हम ओटीपी के मतलब सॉरी कि हम फ़ोटो कैसे चेंज कर सकते हैं। तो फ़ोटो एक ही कंडीशन है कि हम जब मतलब अपने पास ऑब्जेक्शन में आता है तभी हम फ़ोटो यहाँ पे चेंज कर सकते हैं, ऐसे हम चेंज करने का ऑप्शन नहीं आता है तो इसको छोड़ दीजिएगा अभी। अगर आपके पास ऑब्जेक्शन में आता है तो आप इसको फ़ोटो को चेंज कर सकते हैं। इसके बाद यहाँ पे संबंध आता है तो संबंध आप पिता का लगे लगाएगा क्योंकि आप यहाँ पे सुश्री भरा है यानी कि लड़की की शादी नहीं हुई है। यहाँ पे पिता भरिएगा, यहाँ पे पिता का नाम भरिएगा, यहाँ पे पिता का मूल स्थान भरना होगा। यहाँ पे पिता का जो व्यवसाय है क्या करता है, मजदूरी करता है, कृषि करता है या फिर कोई अदर मतलब जॉब करता है, जो भी करता है यहाँ पे आपको एंटर करना होगा। यहाँ पे पिता पिताजी का जो भी पता है वो भरना होगा। यहाँ पे जन्म स्थान भरना होगा पिताजी का और आपका सेम ही रहेगा। ओके, यहाँ पे आपकी डेट ऑफ बर्थ आ रही होगी। यहाँ पे आप फिर नीचे छोड़ दीजिएगा। यहाँ पे जन आधार कार्ड आईडी आप डाल सकते हैं। ओके, नीचे आपका जो भी एड्रेस है वो पूरा आ जाएगा। थोड़ा बहुत मैंने इसको हाइड कर रखा होगा तो आप ध्यान से मैंने जैसे जैसे बता रहा हूँ वैसे भी आप आराम से देख सकते हैं। यहाँ पे देखिए दोस्तों जो संस्था मतलब कॉलेज से रिलेटेड यहाँ पे पूछा जा रहा है आपको डिटेल, तो इसको आप छोड़ सकते हैं बिल्कुल, खालिस्तान कोई दिक्कत नहीं है बिल्कुल। और यहाँ पे आपको पूछा जा रहा है कि सवे पिता की अचल संपत्ति का विवरण मय स्थान जो भी आपका जन्म स्थान है वो यहाँ पे आपको डालना होगा। यहाँ पे पूछा जा रहा है क्या माता पिता क्या मतदाता सूची में सवे या पिता का नाम है, तो अगर आपका भी नाम है तो यहाँ करिएगा, पिताजी का में भी आपको हाँ ही करना होगा। उसके बाद में यहाँ पे आ रहा है आपका परिवार राजस्थान में कितने वर्षों से रह रहा है, तो अगर जन्म से रह रहा है तो आप पचास वर्ष भी भर सकते हैं, ज़्यादा भी भर सकते हैं। ओके, नीचे आ रहा है कि आप विवाहित है, अगर महिला है और विवाहित नहीं है तो आपको नहीं करना होगा। उसके बाद में नीचे आना होगा थोड़ा, और नीचे आने के बाद यहाँ पे सहमति देना होगा कि मैं सहमति देता हूँ। और उसके बाद में आप पे मतलब आता है एड्रेस प्रूफ, तो एड्रेस प्रूफ पे आपको यहाँ पे राशन कार्ड सेलेक्ट करना होगा। और उसके बाद में ये है, इसको आपको यहाँ पे कॉपी कर लेना होगा और जस्ट जो भी बॉक्स है, जितने भी बॉक्स इनमें पेस्ट कर देना है, जो नाम है, एड्रेस प्रूफ है, एड्रेस प्रूफ है, एड्रेस प्रूफ। ओके, मैं यहाँ पे पेस्ट कर देता हूँ। पेस्ट करने के बाद यहाँ पे चॉइस फाइल पर आपको क्लिक करना होगा। जहाँ पर आपके कैंडिडेट की फाइल है वहाँ पे आपको जाना होगा। और जाने के बाद यहाँ पे जस्ट मतलब जो भी कैंडिडेट का डॉक्यूमेंट जहाँ पे रखा है आपने वो सिलेक्ट करना होगा। जस्ट नीचे एजुकेशन क्वालिफिकेशन पूछ रहा है तो इसको छोड़ दीजिएगा, इसको आप बिल्कुल भी कोई डॉक्यूमेंट अपलोड मत करिएगा। यहाँ पे अदर डॉक्यूमेंट अटैच, इसमें भी आपको मतलब ये नाम है इस बॉक्स में पेस्ट कर देना है कॉपी करके। और यहाँ पे आपको डॉक्यूमेंट इसी में भी वही डॉक्यूमेंट अपलोड कर देना है सेम। ओके, क्योंकि आपने एक साथ ही स्कैन किया होगा। अगर आप स्कैन करना नहीं जानते हैं तो वो भी आप कमेंट कर सकते हैं अदर कोई प्रॉब्लम आ रही है तो। यहाँ पे एप्लीकेशन नंबर के लिए पूछा जा रहा है, यहाँ पे आपको एप्लीकेशन नंबर पर क्लिक करना होगा। यहाँ पे पूरे को कॉपी करके और जो बॉक्स आया है आगे नया, उस बॉक्स में आपको इसको पेस्ट कर देना है।
और जैसे पेस्ट करते हैं तो यहाँ पे बॉक्स चॉइस फाइल पर क्लिक करना होगा और यहाँ पे मूल बना रहे हैं तो मूल पहले नाम लिख लीजिएगा आप पीडीएफ पे। यहाँ पे मैंने मूल लिख लिया है और उसके बाद में यहाँ पे पूरा मतलब अपना प्रोसेस हो जाता है। इसके बाद में आपको करना होगा, उसके बाद में आपको यहाँ पे ऐड बटन पर क्लिक करना होगा। जो दस्तावेज़ आपने लगा रखा है वो अगर आपको अपलोड हो गया होगा तो यहाँ पे बता देगा, नीचे ऐड हो जाएगा। अगर ऐड नहीं हुआ है तो यानी मान मान लीजिएगा कि आपका जो मतलब आपने डॉक्यूमेंट लगाया था वो यहाँ पे छंडाया नहीं है, तो आप वापस से डॉक्यूमेंट सेलेक्ट करके यहाँ पे मतलब ऐड बटन पर आप क्लिक करिएगा। तो कुछ टाइम लेके, कुछ टाइम लगेगा यहाँ पे, क्योंकि आपकी फाइल अगर ज़्यादा ज़्यादा एमबी की होगी तो यहाँ पे कुछ टाइम लगेगा। उसके बाद में आप ऐड बटन करिएगा। ऐड बटन होने के बाद आप आराम से यहाँ पे छंडा पाएंगे। ओके, तो मैं कुछ टाइम रुक जाता हूँ और ऑटोमेटिक यहाँ पे छंड जाएगा। तो यहाँ पे मैं लगा लेता हूँ, कुछ टाइम लगेगा दोस्तों। यहाँ पे अगर आपके दस्तावेज़ लग जाते हैं तो यहाँ पे तीनों ऑप्शन आ जाते हैं, एप्लीकेशन, अदर डॉक्यूमेंट और एड्रेस प्रूफ। ओके, तो पूरी डाटा अगर आपका सही है तो आप यहाँ पे सेव ऑप्शन पर भी आप क्लिक कर सकते हैं। यहाँ पे मैंने अचल संपत्ति का विवरण यहाँ पे नहीं डाला है तो मैं यहाँ पे पेस्ट कर देता हूँ। ओके, और जो भी मैंने नाम यहाँ पे पहले से कॉपी कर रखा था मैंने पेस्ट कर दिया और आप इसको सेव करिएगा। ओके का ऑप्शन आएगा, उसको अलाउ करिएगा। उसके बाद में आपको डेटा सफलतापूर्वक सेव हो गया है, उसको आपको आगे भुगतान के लिए यहाँ पे बढ़ाना होगा। जस्ट यहाँ पे नीचे भुगतान के लिए प्रोसेस जोड़े पर क्लिक करना होगा। नीचे फिर से आएगा भुगतान, तो भुगतान पर क्लिक करना होगा और नीचे फिर से आपको यहाँ पे जारी पर क्लिक करना होगा। ईमेल आईडी आप डालो डाल दो वरना कोई दिक्कत नहीं है। यहाँ पे पे बाय वॉलेट पर ऑप्शन करना होगा और आपका यहाँ पे सफलतापूर्वक पैन मतलब जो भी मूल बना रहे थे वो यहाँ पे अप्लाई हो गया है। अगर आप चेक करना चाहे चाहोगे कि अपना हुआ या नहीं हुआ तो उसके लिए आपको यहाँ पे मुख्य पृष्ठ पर आना होगा। इसके लिए डेस्कटॉप साइड पर आना होगा और उसके बाद में आपको लैंग्वेज इंग्लिश करना होगा और जस्ट ओके पर आपको क्लिक करते ही यहाँ पे ऑप्शन आ जाता है नीचे, ये बीच वाला option application server service. Okay, इस पर आपको क्लिक करना होगा। जस्ट ये पे क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पे सेलेक्ट करना होगा आज की जो भी डेट है वो, यहाँ पे भी आज की जो डेट है वो, और यहाँ पे फेच डाटा पर क्लिक करना होगा। जो भी आपने मतलब जाति या मूल जो भी बनाया होगा वो यहाँ पे आ जाएगा। अभी एप्लीकेशन सबमिट हो गया है। जब अप्रूवल होगा तो ये भी यहाँ पे बताएगा, अगर पेन मतलब बैंक आएगा सेंड बैक तब भी यहाँ पे बताएगा। तो दोस्तों अगर वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक शेयर कमेंट जरूर कीजिएगा। अदर कोई भी प्रॉब्लम आ रही है तो उसके लिए भी आप कमेंट कर सकते हैं वीडियो के नीचे। आज के लिए इतना ही है। अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब अवश्य कर लीजिएगा। तो दोस्तों चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, जब तक के लिए जय हिंद जय भारत।